आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल oraon TV JH में। और यदि आप लोग हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कोई भी नई वीडियो जब हम अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाएगा। ठीक है, आज की क्लास में हम लोग वर्ड मीनिंग करेंगे जो कि बहुत ही ज़रूरी है और हम थोड़े अलग टाइप के वर्ड मीनिंग लेकर के आई हूँ, तो थोड़ा नया वर्ड मीनिंग आप लोग के लिए लेकर के आई हूँ। ठीक है, तो आज की क्लास में हम लोग इसी को कर लेते हैं। तो चलिए, आज की क्लास में हमने, हम दस वर्ड मीनिंग करेंगे और उनसे रिलेटेड सेंटेंस करने वाले हैं। तो चलिए पहला वर्ड देखते हैं, खीस। खीस का मतलब क्या होता है? खीस का मतलब होता है गुस्सा, ठीक है, क्रोध। तो इसके लिए और भी बहुत सारे पर्यायवाची शब्द है, लेकिन खीस का मतलब आप लोग अभी याद रखिए कि खीस का मतलब होता है गुस्सा या फिर क्रोध। एक वर्ड होता है खीसती, खीस ती, जैसे कि खीस थी मंडी मल उन्ना, ठीक है, यानी कि गुस्से से खाना ना खाना। तो खीस ती का मतलब होता है गुस्से से या फिर गुस्से में, ठीक है। तो और खीस का मतलब होता है गुस्सा या फिर क्रोध। तो इसका एग्जाम्पल मैंने लिया है ई कत्थन मिंजस, यानी कि इस बात, कत्थन यहाँ पर ना आ रहा है, यानी कि इस बात को, ना का मतलब होता है को, तो इस बात को मिंजस यानी कि सुना, खने, तब, आस गही खीस चुंदी नु अरगिया किरा। चुंदी का मतलब क्या होता है? जो सर का हमारा ये वाला हिस्सा होता है, जो गोल सा होता है, उसी को चुंदी कहा जाता है, ठीक है। और वैसे हिंदी में भी चुंदी ही बोलते हैं। तो आस गही यानी कि उसका, खीस यानी कि गुस्सा, चुंदी नु यानी कि यहाँ पर मैंने सिर पर लिखा है, लेकिन चुंदी का मतलब चुंदी होता है। नु अर्गिया यानी कि पर चढ़ गया, ठीक है, नु यानी कि पर, अर्गिया यानी कि चढ़ गया। तो ई कत्थन मिंजस खने आस गही खीस चुंदी नु अर्गिया, यानी कि इस बात को सुना तब उसका गुस्सा सिर पर चढ़ गया, या फिर सिर की जगह आप लोग चुंदी भी कह सकते हैं कि चुंदी पर चढ़ गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए खूंटा। खूंटा का मतलब क्या होता है? खूंटा का मतलब होता है खूंटा, जिसे हिंदी में खूंटा कहते हैं, और स्तंभ, स्तंभ भी कहा जाता है। स्तंभ यानी कि खंबा कह सकते हैं, अगर दूसरे शब्दों में कहूँ तो खंबा भी कह सकते हैं। तो आस खूंटा लेखा इज्जकस रअस, आस खूंटा लेखा इज्जकस रअस, आस यानी कि वह, खूंटा यानी कि स्तंभ या फिर खूंटा, लेखा की तरह, लेखा का मतलब के जैसा, की तरह, इज्जकस रअस यानी कि खड़ा हुआ है। तो आस खूंटा लेखा इज्जकस रअस यानी कि वह खंबा या स्तंभ की तरह खड़ा हुआ है।
चलिए आगे देखते हैं तीसरा नंबर, खेदना। वैसे खेदना का मतलब आप सभी को पता होगा कि खेदना का मतलब भगाना होता है, लेकिन खेदना का और भी मतलब होता है। जैसे कि यहाँ लिखा है मैंने हाँकना। हाँकना कहने का मतलब है जैसे बैल को हाँकना, ठीक है, किधर जाना है किधर नहीं जाना है, उन्हें एक दिशा देना, ठीक है, एक दिशा में उसे हाँकना। तो अड्डो खेदना, जिसे कहते हैं अड्डो खेदना, ठीक है, तो उस हाँकना के लिए भी हम खेदना वर्ड यूज़ करते हैं। डराकर भगाना, ठीक है, किसी चीज़ को, जैसे कि खेतों में अगर कोई जानवर घुस गया है तो उसे डरा करके भगाने के लिए भी हम खेदना वर्ड यूज़ करते हैं, ठीक है। और तीसरा तो पता है आप लोगों को खेदना। और खदेड़ना, जिसे खदेड़ना भी कह सकते हैं। तो हाँकना, डराकर भगाना या फिर भगाना या फिर खदेड़ना, इन सभी का मतलब होता है, इन सभी के लिए हम एक वर्ड यूज़ करते हैं खेदना, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल मैंने लिया है, अबड़ा अल्लाह आसिन खेदा हिलरा। अबड़ा अल्लाह आसिन खेदा हिलरा। अबड़ा, अबड़ा का मतलब होता है प्लूरल के लिए यूज़ होता है, ठीक है, जिसका मतलब होता है वे, और ये प्राकृत लिंग के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। मेरे जो ट्यूशन वाले बच्चे होंगे उन्हें अच्छे से पता होगा कि ये आपका प्राकृत लिंग के लिए यूज़ होता है, प्लूरल के लिए। तो अबड़ा अल्लाह यानी कि वे कुत्ते, अल्लाह मीन्स कुत्ते, आसिन यानी कि उसे, खेदा हिलरर यानी कि खदेड़ने लगे या फिर भगाने लगे, ठीक है। हाँकना तो यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि हाँकना जानवरों के लिए कहते हैं। तो खेदा हिलरर यानी कि खेदा हेलरा यानी कि खदेड़ने लगे या फिर भगाने लगे, तो वे कुत्ते उसे खदेड़ने लगे। चलिए फोर्थ नंबर देखिए, गहना। गहना का मतलब होता है ग्रहण, ठीक है, जैसे कि सूर्य ग्रहण लगता है या फिर चंद्रमा ग्रहण लगता है, तो उसी को हम लोग कुड़ुख में गहना कहते हैं। तो नेला चंदो गहना लग्गो यानी कि कल, नेला मीन्स कल, चंदो, चंदो का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है चंद्रमा, ठीक है, चंदो, चंदो, गहड़ा यानी कि चंद्र ग्रहण लग्गो यानी कि लगेगा। तो नेला चंदो गहड़ा लग्गो यानी कि कल चंद्र ग्रहण लगेगा, ठीक है। चलिए फिफ्थ नंबर का वर्ड देखिए, खलबस। खलबस का मतलब होता है चोर, ठीक है। खड़ना का मतलब होता है चुराना, लेकिन खलबस यानी कि जो चोरी करेगा उसको क्या कहेंगे? उसको कहेंगे खलबस, ठीक है। हाँ, उसे खड़ू आलस भी बोल सकते हैं, खड़ू आलस यानी कि चोरी करने वाला, ठीक है। लेकिन वो प्रॉपर चोर के लिए वर्ड नहीं है, चोरी करने वाला यानी कि खड़ू आलस, लेकिन चोर के लिए खलबस वर्ड यूज होता है, ठीक है, खलबस।
चलिए आगे देखते हैं। आ, जो हमारा खलबस था यानी कि जो चोर था उसका एग्जाम्पल दिए हैं। खलबस आलर गही घेरा नु कोरचस, खलबस आलर गही घेरा नु कोरचस। तो घेरा का मतलब क्या होता है? घेरा का मतलब होता है बाउंड्री, ठीक है, जो घर के आसपास हम बनाते हैं या फिर खेतों में बनाते हैं तो उसको हम लोग घेरा कहते हैं। तो खलबस यानी कि चोर, आलर गही यानी कि लोगों के, आलर, आलर मतलब कि ये बहुवचन की बात कर रहे हैं हम, एक से ज़्यादा लोग, तो लोगों के घेरानु यानी कि घेरे में, कोरचस यानी कि घुस गया, ठीक है, तो चोर लोगों के घेरे में घुस गया। नेक्स्ट देखिए डुम्बी चवई। डुम्बी चवई का मतलब होता है चुगली, ठीक है, चुगली। इसका एग्जाम्पल है नन्नर गही डुम्बी चवई अम्बा मेना, यानी कि दूसरों की, नन्नर गही यानी कि दूसरों की, डुम्बी चवई यानी कि चुगली, अम्बा मेना यानी कि मत सुनो। अगर कहना होता कि दूसरों की चुगली मत करो तो कहते नन्नर गही डुम्बी चवई अम्बा नना, ठीक है, अम्बा नना, नन्ना का मतलब होता है करना। चलिए सेवेंथ नंबर देखिए दद्दू। दद्दू का मतलब होता है दाद, ठीक है, दद्दू का मतलब हिंदी में दादा का शॉर्ट फॉर्म है, लेकिन आ, हमारे में दद्दू का मतलब दाद होता है, ठीक है। इंघै खेड्डनु दद्दू मंजकिरी, इंघै खेड्डनु दद्दू मंजकिरी यानी कि इंघै यानी कि मेरे, खेड्डनु यानी कि पैर में, दद्दू यानी कि दाद, मंजकिरी यानी कि हो गया है, ठीक है, तो मेरे पैर में दाद हो गया है, तो इंघै खेड्डनु दद्दू मंजकिरी दूंगी। चलिए आगे देखते हैं। आ, मैंने हिंदी में लिख दिया है मेरे पैर में दाद हो गया है, ठीक है। एट्थ नंबर देखिए दोसना। दोसना का मतलब क्या होता है? दोष देना, किसी पर आरोप लगाना, उसकी गलती नहीं है लेकिन फिर भी हम उस पर आरोप लगा रहे हैं, ठीक है, उसे दोष रहे हैं, उसे दोष दे रहे हैं, तो दोसना मतलब किसी पर आरोप लगाना, दोष देना, ठीक है, या दोष लगाना। तो इसका एग्जाम्पल है आंबा दोसा यानी कि मत दोष दो, ठीक है, आंबा दोषा मतलब कि मत दोष दो, ये मेल के लिए है, लेकिन अगर फीमेल को कहना होता तो कहते आंबा दोसा। नेक्स्ट देखिए गुदराना। गुदराना का मतलब सिंपल होता है खरोचना, चाहे वो पंजे से खरोचा जाए, पंजे से खरोचना यानी कि जब कोई जानवर जैसे हमारी बिल्ली या फिर कुत्ते हम पर अपना पंजा गड़ा देते हैं और खरोच देते हैं तो उसको गुदराना वर्ड यूज़ करते हैं उसके लिए, ठीक है, खरोचने के लिए। नाखून से खरोचना, या फिर हम इंसान भी किसी को गलती से खरोच देते हैं या अपना ही हाथ पे गलती से खरोचा जाता है तो उसको गुदराना बोलेंगे, ठीक है। तो गुदराना का मतलब होता है खरोचना, फिर चाहे वो पंजा से हो या फिर नाखून से हो। तो इसका एग्जाम्पल है बेरखा इंघै हिक्खन गुदराचा, यानी कि बेरखा मीन्स बिल्ली, इंघै मेरे, हिक्खन हाथ को, गुदराचा यानी कि खरोचा, ठीक है। तो बिल्ली मेरे हाथ को खरोचा यानी कि बेरखा इंघै हिक्खन गुदराचा।
टेंथ नंबर देखिए, और इस क्लास का लास्ट वर्ड है, इसका सेंटेंस मैंने नहीं बनाया है, तो आप लोग बना लीजिएगा इसका। ख़द्द ख़र्रा या फिर ख़द्द ख़र्रर, इसका मतलब होता है बच्चे। ख़द्द ख़र्रा या फिर ख़द्द ख़र्रर, तो मेल मेल बच्चे भी हो सकते हैं, क्योंकि बच्चे लिखा हुआ है तो बहुवचन की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो एक से ज़्यादा बच्चों की बात कर रहे हैं तो उन बच्चों में मेल मेल बच्चे भी हो सकते हैं या फिर फीमेल फीमेल बच्चे भी हो सकते हैं या फिर मेल फीमेल बच्चे भी हो सकते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर बच्चों से रिलेटेड कुछ वर्ड याद रखिए। ख़द्दस, अगर एक बच्चा होगा तो, बच्चा कहा मैंने, यानी कि वो मेल होगा तो, तो कहेंगे ख़द्दस। लेकिन अगर वो फीमेल हुई तो कहेंगे ख़द्द। अब इनका बहुवचन बनता है, इन दोनों का ही बहुवचन बनता है ख़द्दर, यानी कि ख़द्दर में आपका मेल मेल भी हो सकता है, फीमेल मेल भी हो सकता है, या फिर फीमेल फीमेल भी हो सकता है, ठीक है। तो ख़द्दर में मेल मेल बच्चे भी हो सकते हैं या फीमेल फीमेल भी हो सकती है या फिर मेल फीमेल भी हो सकता है। और ख़द्द ख़र्रा या फिर ख़द्द ख़र्रर, इसका मतलब भी बच्चे होता है और इसका मतलब भी बच्चे होता है, ठीक है। ये दोनों ही बहुवचन के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो आज की क्लास में बस इतना ही करेंगे। तो वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और नेक्स्ट क्लास में हम लोग ग्रामर का जो पार्ट था जो छूट गया है उसे हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। लेकिन अगर आप लोग हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल में आप लोगों को कुँड़ुख़ बोलना सिखाया जाता है, ठीक है। तो इन सभी की जो भी चीज़ें मैंने अभी तक करवाया है, word meaning, sentence या फिर स्टोरी, ग्रामर, उन सब की अलग से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है। तो आप लोग अगर नए हैं तो उन सभी प्लेलिस्ट में जा कर के सभी वीडियोस को देख लीजिएगा। और तो यूट्यूब से ही आपका मैक्सिमम चीज़ें कवर हो जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.